देखते ही आ गया ना मुंह में पानी। तो देखिए कितना अमेजिंग और कितना टेम्पटिंग है ये। आप सोच रही हैं कोई सब्ज़ी है? जी नहीं, ये सब्ज़ी नहीं है, ये है ताज़े hare matar ka achar. आम का अचार, नींबू का अचार, गाजर मूली का अचार तो आप सभी ने कईयों बार खाया होगा, पर क्या कभी आपने इतना मज़ेदार hare matar ka achar खाया है जो बनाने में है बहुत ही आसान, 10 मिनट में आप बनाकर तैयार कर लेंगे और खाने में है बहुत मज़ेदार। और सबसे ख़ास बात कि आप इसको एक बार बनाइए और सालों साल खाइए। आज मैं वो वाला तरीका आपके साथ शेयर करूंगी जिससे आप इसको सालों साल स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर करे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर इस अचार को बनाने के लिए मैंने ली है 250 ग्राम हरी मटर। आपको एक ख़ास बात का ध्यान रखना कि अगर कोई मटर इस तरह से अंकुरित हो गई है या कोई मटर थोड़ी सी ख़राब है ना, तो उसको निकाल देंगे, क्योंकि ये जो इस तरह की ख़राब या अंकुरित मटर होती है वो अचार को ज़्यादा टाइम तक नहीं चलने देती है, अचार को ख़राब कर देती है। अच्छे से मटर को साफ़ कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम हरी मटर का यूज़ किया है। अगर आपके पास फ्रेश मटर नहीं है तो आप इस अचार को फ्रोज़न मटर से भी बना सकते हैं। तो चलिए अब ना बिना देर करे इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले ली है एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाल दिए मैंने यहाँ पर मटर। मटर डालने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो पानी आपको इतना ऐड कर देना है कि मटर बहुत अच्छे से डूब जाए। मटर अच्छे से इसमें डूब गई है। अब हमें क्या करना है, फ्लेम को मीडियम कर देना है। और मीडियम फ्लेम करने के बाद अभी मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच चीनी। चीनी डालने से क्या होगा, मटर का जो कलर है ना वो हरा ही रहेगा, कलर बरकरार रहेगा। साथ में आधा चम्मच नमक डाल देना है और नमक डालने के बाद इसको उबालना है। देखिए थोड़ी देर में हल्की हल्की सी मटर ऊपर आने लग गई है, बट अभी हमें इसको थोड़ा सा और पकाना है जब तक कि सारी जो मटर है ना वो अच्छे से ऊपर तैरने ना लग जाए। जब सारी की सारी मटर ऊपर तैरने लग जाएगी ना, तब हम समझेंगे कि ये एकदम परफेक्ट अचार के लिए पक गई है। तो यहाँ पर सारी मटर ऊपर आ गई है, तो बस हमें इसको इतना ही पकाना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो आप देख सकते हैं मटर का कलर कितना बढ़िया हरा दिख रहा है उबालने के बाद भी, क्योंकि हमने इसमें चीनी ऐड कर दी थी तो उससे कलर बरकरार रहता है। तो बस अब हमें क्या करना है, सारी की सारी मटर को निकाल लेना है। अच्छा, आपको मटर को तुरंत निकाल कर क्या करना है, इसमें बर्फ़ के टुकड़े डाल देना है। अब अगर आप सोचें कि बर्फ़ के टुकड़े नहीं हैं, आइस क्यूब्स नहीं हैं, तो आप एक काम करेंगे, इसमें बिल्कुल ठंडा पानी डाल दीजिएगा। उससे एक तो होगा ये कि इसकी कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगी, दूसरा ये होगा कि इसका जो मटर का कलर है ना वो बरकरार रहेगा। बस बर्फ़ के टुकड़े और पानी मैंने दोनों चीज़ें डाल दी हैं और इसको हमें 5 मिनट तक ऐसे ही रहने देना। इससे क्या हो जाएगा, जो मटर है ना वो हल्की सी ठंडी हो जाएगी, इसकी कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगी जब तक ये सारे बर्फ़ के टुकड़े ना घुल जाएं। तो 5 मिनट के बाद यहाँ पर बर्फ़ के टुकड़े घुल गए हैं, मटर भी अच्छे से ठंडी हो गई है, बट हल्की सी ये श्रिंक हो गई है। अब हमें क्या करना है, इसको निकाल लेना है एक स्ट्रेनर की हेल्प से। तो कोई भी छन्नी ले लीजिएगा आप और उसमें सारी की सारी मटर निकाल लेंगे। उससे इसका जो एक्स्ट्रा पानी है ना वो सारा निकल जाएगा।
सारा एक्स्ट्रा पानी हमें इसका निकाल लेना है। आप इसको ऐसे ही पाँच मिनट के लिए रख दीजिएगा, उससे एक्स्ट्रा पानी इसका बिल्कुल भी निकल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए पाँच मिनट के बाद इसका सारा पानी निकल गया है। अब हमें क्या करना है, या तो आप इसको धूप में सुखा लीजिएगा, है ना, एक से दो घंटे के लिए। और अगर आप चाह रहे हैं कि इसको धूप में नहीं सुखाना है तो कोई भी किचन टॉवल ले लीजिएगा, उस पर सारी मटर को फैला दीजिएगा। उसके बाद पंखे के नीचे आपको इसको एक से दो घंटे तक सुखाना है। कब तक सुखाना है? जब तक कि इसका सारा मॉइस्चर जो है, ऊपर जो पानी है ना, वो ख़त्म ना हो जाए। जब तक कि मटर एकदम ड्राई ना हो जाए तब तक इसको सुखाना है। तो मैंने इसको दो घंटे के लिए पंखे के नीचे छोड़ दिया था और दो घंटे के बाद देखिए जब मैं इसको हाथ में ले रही हूँ तो बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। बस इसी तरीके से आपको सुखाना है। अगर आपको लग रहा है कहीं थोड़ा बहुत पानी हो तो टॉवल से इस तरह से पोंछ दीजिएगा। अब मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है और मटर हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है अचार बनाने के लिए। तो चलिए अब बिना देर करे बना लेते हैं अचार का मसाला। उसके लिए एक कढ़ाई या पैन ले लेना है, उसमें मैंने डाल दी है तीन चम्मच राई। मैंने यहाँ पर ये काली वाली राई का यूज़ किया है, आप चाहें तो पीली वाली राई भी ले सकते हैं। दो चम्मच सौंफ डाल देना है, दो चम्मच लेना है खड़ा धनिया और एक चम्मच हमें यहाँ पे डाल देना है मेथी दाना। ये जो मसाला हम बना रहे हैं इससे आप कई तरह के अचार बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस मसाले को आप आराम से स्टोर करके भी रख सकते हैं। अब हमें यहाँ पर लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको तीन से चार मिनट तक भूनना है। तीन से चार मिनट जब आपको उसको भूनेंगे ना तो इसमें हल्की सी खुशबू आने लग जाएगी। बट एक बात का आपको ध्यान रखना है कि इसमें राई डाली है तो इसको बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे, नहीं तो हमारा जो अचार का मसाला है वो कड़वा हो जाएगा। उसको ठंडा होने के लिए रख देना है। सेम पैन में मैंने सरसों का ऑयल लिया है और ऑयल को यहाँ पर अच्छे से गर्म करना है। मैंने यहाँ पर 200 ग्राम ऑयल का यूज़ किया है। आप कोशिश कीजिएगा कि अचार बनाने के लिए सरसों का ही ऑयल यूज़ करें, इससे अचार बहुत लंबे समय तक चलता है, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अच्छे से धुआँ निकलने लग गया था तो मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया था। अब यहाँ पर हल्का सा ऑयल ठंडा हो गया है तो ठंडा करके अब हमें क्या करना है, इसमें थोड़े से मसाले ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पर आधा चम्मच मेथी दाना ऐड किया है। उसके बाद एक चम्मच ज़ीरा ऐड कर देना है और साथ ही में आधा चम्मच सौंफ ऐड करना है। हल्का सा सारी चीज़ों को भून लेना है। साथ में मैंने हींग ऐड कर दी है अच्छी फ्लेवर और खुशबू के लिए और इनको हल्का सा भून लेंगे। हल्का सा जब ये भुन जाएंगे ना तो हमें क्या करना है, फ्लेम को ऑफ कर देना है और उसके बाद इसको बिल्कुल ठंडा होने के लिए रख देना है। आप जब ये मसाले डालें तो आपको ध्यान रखना कि ऑयल हल्का सा ही गर्म हो, नहीं तो ये जल सकते हैं। बस इसको मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी। यहाँ पर देखिए मटर हमारी अच्छे से रेडी हो गई है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो सबसे पहले मैंने जो मसाला अचार का रेडी किया था उसको पीस लिया था, हल्का सा मोटा पीसना है, एकदम बारीक नहीं पीसना है, दरदरा पीस कर इसको मिक्स कर दिया है। उसके बाद इसमें डालूंगी दो चम्मच भरकर नमक। अचार में नमक थोड़ा सा ज़्यादा ही डलता है। एक चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च अच्छे से कलर और तीखेपन के लिए। एक चम्मच भरकर डालेंगे हल्दी और यहाँ पर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स दे देना है। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से मटर में सारे मसाले मिक्स हो गए हैं। तो यहाँ पर सारे मसाले हो गए हैं अच्छे से मिक्स। उसके बाद जो ऑयल हमने ठंडा करने के लिए रख दिया था तो आधा ऑयल मैंने पहले इसमें डाला, आधा ऑयल हम बाद में डालेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स दे देना है। अच्छा फ्रेंड्स, इस जो मसाला हमने बनाया ना, इससे आप कोई भी अचार बना सकते हैं जो भी आप चाहें। और दूसरी बात, अगर आप चाह रहे हैं ना कि अचार आपका लंबे समय तक चले, अचार चाहे कोई भी हो, उसके लिए जो भी बर्तन आप अचार बनाने में यूज़ करें ना, वो साफ़ सुथरे सूखे हुए होना चाहिए। और एक और चीज़ जो अचार को लंबे टाइम तक चलाती है वो है विनेगर। तो मैंने यहाँ पर विनेगर डाल दिया है आधा कटोरी। अगर आपको विनेगर नहीं डालना है तो आप यहाँ पर दो चम्मच अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। विनेगर क्या है तो एक तो खट्टापन का काम करता है, दूसरा अचार को लंबे टाइम तक चलाता है, सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। अचार यहाँ पर देखिए कितना बढ़िया सा मिक्स हो गया है। अब इसका असली कलर दिखाने के लिए हमें क्या करना है, इसको ढक करके एक रात के लिए रख देना है। एक दिन मैंने इसको रख दिया था, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि एक दिन के बाद इसका टेक्सचर कैसा आया। तो ये देखिएगा ऑयल कितने बढ़िया से ऊपर आ गया है, सारे मसाले फूल गए हैं, इतना अमेजिंग, इतना टेम्पटिंग ये लग रहा है कि बस अभी खा जाओ। वैसे इसको साल भर तक हम स्टोर कर सकते हैं, पर ये इतना टेस्टी लगता है ना कि आप कुछ ही दिनों में इसको चट कर जाएंगे। सारे मसाले बढ़िया से फूल गए हैं, इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है, मटर भी हल्की सी सॉफ्ट हो गई है, फूल गई है। तो बस अब हमें क्या करना है, एक कोई भी साफ जार या कंटेनर ले लेना है, अच्छा सूखा हुआ साफ होना चाहिए। और उसके बाद हमें क्या करना है, इसमें सारा का सारा अचार डाल देना है। और आप चाहें तो इस अचार को ऐसे भी रख सकते हैं, नहीं तो आप इसको एक से दो दिन अगर धूप दिखा देंगे ना तो ये और भी अच्छा हो जाएगा, लंबे टाइम तक चलेगा और टेस्ट भी बहुत बढ़िया हो जाएगा। सारा मसाला इसमें डाल देना है। उसके बाद जो बचा हुआ ऑयल है वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया था। और बस हमें इसको साफ़ सुथरे जार में भर करके ढक्कन लगा करके रख देना है एक दो दिन धूप में। उसके बाद ये अचार हो जाएगा तैयार। वैसे आप चाहें तो इसको तुरंत भी खा सकते हैं क्योंकि इंस्टेंट है और अभी भी ये बहुत अच्छा लगेगा। तो इसको ज़रूर से ट्राई करिएगा। उसके बाद मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खाते रहिए, खिलाते रहिए, मज़े लीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए।